नमस्कार, आज का हमारा टॉपिक है वेजाइनल पेन इन pregnancy. क्या होता है वेजाइनल पेन, क्या ये नॉर्मल है, क्या ये एबनॉर्मल है और कब हमें डॉक्टर से मिलना चाहिए। तो पहली चीज़ कि थोड़ा सा शुरुआती दौर में pregnancy के थोड़ा बहुत पेन या क्रैम्पिंग सेंसेशन या ऐसा लगना कि पीरियड्स कभी भी आ सकते हैं, ये नॉर्मल है और हम इसे pregnancy का रादर एक साइन भी मानते हैं। दूसरी चीज़ ये कि लेकिन अगर आपको ब्लीडिंग हो जाए या फिर पेन बहुत ज़्यादा हो, अनबेरेबल हो, तो ये और भी चीज़ों का साइन हो सकता है, जैसे कि एक्टोपिक pregnancy. एक्टोपिक pregnancy मतलब जब बच्चा बच्चेदानी में ना रह के कहीं और ठहरता है, जैसे ट्यूब में, तो उसे हम एक्टोपिक pregnancy कहते हैं। एक्टोपिक pregnancy एक मेडिकल इमरजेंसी है और इसे बिल्कुल भी हल्के में ना लें। ये इंटरनली ब्लीडिंग भी करा सकती है और इमिडिएटली आपको अपने डॉक्टर को ज़रूर मिलना चाहिए। दूसरी वजह जिसमें पेन हो सकता है अर्ली pregnancy में, वो है मिसकैरेज में। मिसकैरेज में भी इसी तरीके के सिम्टम्स देखने को मिलते हैं, जैसे कि नीचे बहुत ज़्यादा पेन होना, साथ में ब्लीडिंग होना, या तीसरा कुछ ऐसा फ्लैशी सा या मांस सा निकलना जो कि हमें बताए कि pregnancy अपने आप ही निकल रही है। ऐसी सूरत में भी आपको तुरंत डॉक्टर से मिलना चाहिए। एक पॉइंट जो मैं डिस्कस करना चाहूँगी वो ये कि एक होता है प्रेशर फील करना। pregnancy में नीचे की ओर प्रेशर फील करना बहुत ही नॉर्मल है। शुरुआती दौर में ये यूट्रस बड़े होने की वजह से या आगे जो ब्लैडर है जहाँ पे पेशाब का स्टोरेज होता है उसके प्रेशर की वजह से भी नीचे ओवरऑल आपको एक प्रेशर सेंसेशन फील हो सकता है। आगे के ट्राइमेस्टर्स में, सेकेंड या थर्ड ट्राइमेस्टर में जैसे जैसे बेबी का साइज बड़ा होता है, बेबी का वेट बड़ा होता है, आपको नीचे की ओर एक प्रेशर फील होता ही होता है जो कि आपको बैक तक महसूस हो सकता है। ये प्रेशर एब्सोल्युटली नॉर्मल है pregnancy में और इसमें घबराने की कोई बात नहीं है। जैसे जैसे आप थर्ड ट्राइमेस्टर में जाएंगे, आपकी बॉडी आपको नॉर्मल लेबर के लिए भी तैयार करती है, तो कुछ ऐसे हार्मोन सिक्रीट होते हैं जो कि आपके जॉइंट्स को रिलैक्स करते हैं, जो कि नॉर्मल डिलीवरी फैसिलिटेट करें। ऐसे में भी आपको पेन नीचे महसूस हो सकता है। इस तरह के पेन एकदम नॉर्मल है। अगर आपको बहुत एक्सट्रीम पेन जो कि कमर से लेके आगे तक आ रहा है, जो कि हर थोड़े थोड़े मिनटों में तेज़ी से होता जा रहा है, जल्दी जल्दी आता जा रहा है और किसी भी पेन किलर से कंट्रोल में नहीं आ रहा, तो ये एक लेबर पेन का भी साइन हो सकता है। अगर ये समय से पहले हो रहा है तो हम इसे प्री टर्म लेबर पेन कहते हैं, मतलब समय से पहले लेबर पेन शुरू होना। ऐसी कंडीशन में भी आपको तुरंत डॉक्टर से मिलना चाहिए। कुछ और भी कंडीशंस हैं जिनमें नीचे पेन होता है, स्पेशली अगर आपका बीपी बढ़ा हुआ है तो। अगर pregnancy में बीपी बढ़ता है तो हम उसे प्री एक्लैम्पसिया इन pregnancy बोलते हैं। इसकी वजह से एब्रप्शियो नाम की एक कंडीशन हो सकती है जो कि बहुत ज़्यादा पेन करा सकती है। ये भी एक इमरजेंसी है और आपको तुरंत अपने डॉक्टर से मिलना चाहिए। तो आपको अपने डॉक्टर से इस बारे में डिटेल में बात करनी चाहिए कि किस तरीके का पेन या प्रेशर नॉर्मल है और किस तरीके के पेन में आपको तुरंत ही डॉक्टर से बात करनी चाहिए। होप आपको हमारा वीडियो पसंद आया। प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.